गुड मॉर्निंग लिसनर्स, ये है पटना का ESCON TEMPLE, जिसे बनाने में पूरे दस साल लग गए और इसका हाल ही फ़िलहाल ओपनिंग भी हुआ है। तो मैं आज इधर से क्रॉस कर रहा था, इवेलुएशन के लिए गया था और क्रॉस कर रहा था, तो मैंने सोचा आप लोगों को भी शेयर कर दूँ। तो ये अंदर आने के बाद ये इतना सारा सीढ़ी यहाँ पे आपको दिख रहा है। मैं ऊपर जा रहा हूँ, ऊपर सेकेंड फ्लोर पे जो डीटी है लॉर्ड कृष्णा, भगवान कृष्ण का ये मंदिर है, तो उनका अंदर मूर्ति है मेन। बट उससे पहले बाहर का बहुत ही अच्छा खुला स्पेस बना हुआ है इस पूरे मंदिर में, आप देख ही रहे हो सामने। ये देखिए पूरा का पूरा गैलरी जैसा बना हुआ है, बिल्कुल गर्भगृह के सामने जहाँ जिसमें मूर्ति रखा हुआ है उसके सामने का ये बना हुआ है। बहुत सारे लोग यहाँ पे वेटिंग लिस्ट में रहते हैं। सामने बहुत बड़ा लाइन लगता है, बाहर जो गेट दिख रहा है आपको उसके बाहर बहुत सारे लोग यहाँ पे घूमने आते हैं सामने। तो ये आपका पूरा का पूरा बहुत बड़ा ग्राउंड है। अब मैं इसके बाद अंदर जा रहा हूँ, वो मेन जो हॉल है अंदर जहाँ पे मूर्तियाँ रखी हुई है, मैं अंदर प्रवेश कर रहा हूँ। और अंदर भी अच्छा खासा ऊंचाई है, बहुत बड़ा मतलब ओपन गृह बना हुआ है, आप देख सकते हो ये चारों तरफ। और बहुत ही अच्छी अच्छी यहाँ पे मूर्तियों को क्या किया गया है, क्राफ्टिंग की गई है, डिज़ाइनिंग की गई है, उनको एक एक करके मैं अपने सामने दिखा रहा हूँ। तो ये आपका पहला मूर्ति है, इसमें आपका श्री राम, लक्ष्मण, सीता, हनुमान जी का बना हुआ है। दूसरा पिक्चर ये शायद कृष्ण भगवान का है, गोपियों के साथ। तीसरा पिक्चर ये क्या है, हाँ ये राधा कृष्ण का पिक्चर है, शायद वृंदावन का होगा। ये पिक्चर्स है गोवर्धन जो कृष्ण भगवान उठाते हैं उसका है। उसके बाद अगला पिक्चर है, हाँ ये अगला पिक्चर है कृष्ण भगवान को जो ओखली में बांधती है यशोदा माता। उसके बाद ये सामने रहा मूर्ति लक्ष्मण, सीता, राम और हनुमान जी का। उसके बाद इनके जस्ट बगल में मिडल सेंटर, मिडल में राधा कृष्ण का मूर्ति है और इन्हीं के नाम पे ये मतलब इतना बड़ा टेंपल बनाया गया है। इसके लेफ्ट साइड में फिर से वही राधा कृष्ण का ही मूर्ति है, बट इनका नाम कुछ और है। चलो आगे बढ़ते हैं। ये रहा नरसिंह अवतार का, विष्णु भगवान का जो अवतार है जिन्होंने हिरण्यकश्यप का वध, वध किया। ये पूरा का पूरा ओरिजिन दिखा रहा है सनातन धर्म में किस प्रकार सारे देवताओं की उत्पत्ति हुई, जिसमें आपको दिख रहा है विष्णु भगवान के नाभि से भगवान ब्रह्मा का अवतार हुआ।
और और भी दिख रहा है, देवी दुर्गा भी दिख रही है, लक्ष्मी माँ है, ऊपर पूरा का पूरा यूनिवर्स दिखाया जा रहा है। हाँ ये सबसे इम्पॉर्टेंट पिक्चर्स है, मुझे भी थोड़ा सा कन्फ्यूज़न में डाला बट बहुत ही अच्छा है। एक व्यक्ति का जीवन का स्टेज है, जन्म से लेकर मृत्यु तक कैसे वो जवान होता है और कैसे वृद्धावस्था के बाद मृत्यु को प्राप्त होता है और फिर से वो जन्म को हासिल करता है। तो ये जो बर्थ और और डेथ साइकिल है, उसको यहाँ पे दिखाया गया है बहुत अच्छी तरीके से। और ये सारी मूर्तियाँ जो है मतलब बिल्कुल ऐसे लग रहा है दीवार से बाहर सारी मूर्तियाँ बाहर निकली हो। ये भगवान चैतन्य का है भजन करते हुए। वैसी भी मूर्तियाँ और भी है इस मंदिर में और ये पूरा का पूरा हॉल है। ये देखिए ऊपर झूमर, बहुत बड़ा झूमर भी लगा हुआ है। एग्जिट गेट पे भी अब ये बाहर आ गए हम। बाहर गैलरी में ये किसी सेज का दिया हुआ है फिगर, शायद वेद व्यास हो, नाम नहीं लिखा हुआ है। फिर ये राम लक्ष्मण और ऋषि विश्वामित्र का सीन है, अहिल्या को जो फ्री करते हैं वो श्राप से। उसके बाद अगला अगला पिक्चर है वही कृष्ण का, छोटे से कृष्ण है गायों के साथ। एक और पिक्चर है, इसके बाद लास्ट लास्ट पिक्चर आपका इसके जस्ट बगल में है, वो भी कृष्ण भगवान का है। इसके अंदर भी है बट उधर अंदर जाने नहीं दे रहा था जो गार्ड यहाँ के थे। आ, ये लास्ट रहा जो वशिष्ठ दोनों राम लक्ष्मण शिक्षा लेते हैं, सॉरी विश्वामित्र से, वो लास्ट सीन है। तो ये आपका ESCON TEMPLE जो पटना में है, आपको एक बार ज़रूर।